ये वीडियो इस एनसीईआरटी सीरीज़ का पार्ट थ्री है, ठीक है, पार्ट थ्री। और कौन सा चैप्टर चल रहा है? चैप्टर हम लोगों का चल रहा है solid state. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप चाहे तो यहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए इसमें देखते हैं कुछ चीज़ें हम लोग। सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ दिखा दूँ कि इसमें हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ लिया और क्या-क्या चीज़ अभी पढ़ना बाकी है। तो वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, सिक्स पॉइंट्स मैं बता चुका हूँ। आज मैं सिखाने वाला हूँ आपको ये सेवन वाला और ये एट, सेवन एट टॉपिक मैं बताने वाला हूँ। सेवन टॉपिक है क्या? कैलकुलेट द Packing efficiency, ठीक है, Packing efficiency हम लोग सीखेंगे और साथ में क्या सीखेंगे, डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस सीखेंगे ऑफ unit cell की जो डेंसिटी होती है वो, और ये वाली पॉइंट। इसमें क्या है कि जो solid होता है उसमें इम्परफेक्शन या फिर हम लोग क्या बोले डिफेक्ट क्या होता है, डिफेक्ट इन solid, ये तीन पॉइंट पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो देखते हैं इसमें, देखो सबसे पहला पॉइंट जो है Packing efficiency. इस Packing efficiency को थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे ये हम लोगों का एक unit cell है, तो इस, तो इस unit cell में क्या होता है कि एटम भी पाए जाते हैं, है ना, एटम भी पाए जाते हैं और साथ में क्या होता है ये सब बीच में खाली जगह भी होता है, ठीक है। तो इस पूरे के पूरे unit cell में, इस पूरे के पूरे unit cell में आखिर कितना परसेंट एटम है, ठीक है, कितना परसेंट एटम है, क्योंकि बीच बीच में खाली जगह भी तो है। तो ऐसा नहीं कह सकते कि unit cell में हंड्रेड परसेंट हम लोगों का एटम होता है, ठीक है, ये बात गलत हो जाएगी, ऐसा नहीं है, इसमें खाली जगह भी है। तो इसमें हम लोगों को यही चीज़ पता करनी पड़ती है कि इसमें एटम का जो वॉल्यूम है आखिर वो है कितना, ठीक है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Packing efficiency कहते हैं। तो सबसे पहली चीज़ है Packing efficiency हम लोग किसके चेक करने वाले हैं, या तो एच सी पी बोले या तो सी सी पी या तो हम लोग इसको एफ सी सी बोले। इन तीनों की जो Packing efficiency होती है ना वो इक्वली एफिशिएंट होती है, बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे किस तरीके से देखिए पता करने वाले हैं हम लोग। देखिए फेस सेंटर्ड यानी कि यदि हम लोग का एफ सी सी हो तो क्या होगा, कॉर्नर पर एटम होंगे, फेस पर एटम होंगे, ठीक है, और कॉर्नर पर एटम होंगे। ये और भी जगहों पर मौजूद है, लेकिन हम लोग सिर्फ ये तीन एटम को ही यहाँ पर बनाकर इसमें कैलकुलेट करने वाले हैं, ताकि इस तरह से ज़्यादा डायग्राम बना दिया जाएगा तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो ज-, हो जाएगा कैलकुलेशन में, ठीक है। तो इसीलिए सिर्फ तीन एटम को यहाँ पर बना के दिखाया जा रहा है। तो चलिए कैलकुलेट करना हम लोग शुरू करते हैं। अच्छा, एक चीज़ समझते हैं, ये जो ए दिख रहा है, ठीक है, और ये जो सी दिख रहा है, ये एक्चुअली में है क्या हम लोग, है क्या हम लोगों का, ये टू डायमेंशनल सरफेस, ये वाला देख लो कौन सा जिस पे मैं ये डायग्राम बना रहा हूँ, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया, ठीक है। यानी एक तरीके से ये क्या हो गया हम लोगों का, टू डायमेंशनल सरफेस हो गया। अब क्योंकि ये क्यूब है तो क्यूब की सभी हाइट जो होती है, लेंथ होती है, वो सब कैसा कैसा होगा, तीनों ही साइड क्या होगी इसकी, बराबर होने वाली है तीनों, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग, ये जो ए सी दिख रहा है, ठीक है, ए सी इक्वल टू होगा कितना, देखो ये ए है और ये सी है, ए सी को पता कर रहे हैं। तो यहाँ से ये हम लोगों का, यदि इसको हम लोग क्या माने, एक स्फेरिकल माने, तो ये इसका क्या हो गया, radius आर, ठीक, क्योंकि ये डायामीटर हो जाएगा तो टू आर हो जाएगा, ठीक है, और इधर भी यहाँ पे हो जाएगा आर, ठीक है, आर। तो हम लोग देख रहे हैं कि ए सी इक्वल टू कितना मिल गया हम लोगों को, फोर आर मिल गया, ठीक। अच्छा एक और चीज़, ये वाली जो साइड दिख रही है ए है, और ये वाली जो साइड दिख रही है ये भी ए है, क्योंकि क्या है भैया, ये दोनों ही क्यूब की साइड है ना, तो ये भी ए और ये भी ए। अब ये क्या है, इनका हाइपोटेन्यूस है। तो हम लोगों को मिल गया A C equal to four R, और ये और ये दोनों साइड क्या हो गई इसकी, क्यूब की साइड है, और ये ए सी क्या हो गया, हाइपोटेन्यूस। तो पाइथागोरस थ्योरम लगाएँ हम लोग, तो ए सी स्क्वायर और यहाँ से यहाँ जो दिख रहा है ए डी स्क्वायर, ठीक है, और ये वाली चीज़ जो दिख रही है सी डी स्क्वायर, ठीक है। तो क्योंकि ये सब ए ही है तो क्या हो गया, A square plus A square, यानी कि क्या हो गया टू ए स्क्वायर। तो ए सी इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा रूट टू ए। और ऊपर हम लोग देख रहे हैं ए सी इक्वल टू कितना है, ऊपर हम लोग देख रहे हैं ए सी इक्वल टू कितना है, ये है कितना, ऊपर भी कितना है, टू ए है, ठीक। तो आप लोग अब मुझे बता दो कि जब A C equal to A root two A हो गया और A C equal to four R हो गया, ठीक है, तो आर की वैल्यू कितनी हो गई, ये हो गई हम लोगों की root two upon four upon multiplied by A, यानी ये आर की वैल्यू आ गई। तो हम लोगों ने आखिर में सीखा क्या है, ये जो सीखे हम लोग R equal to root two upon four A, ये आर क्या है, radius ऑफ स्फीयर, ए क्या है, साइड ऑफ क्यूब, इन दोनों में एक रिलेशन देखे हैं, ठीक है। अब देखो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है, वो होता है ए क्यूब, ठीक, आ रही बात समझ में। अच्छा, और वॉल्यूम ऑफ यानी इस क्यूब का जो वॉल्यूम होगा वो कितना हो गया, ए क्यूब हो गया। वॉल्यूम ऑफ स्फेयर कितना होता है वो four upon three pi R cube, ठीक है। इस आर के जगह पे हम लोग ये वाली पूरी वैल्यू रख सकते हैं, ठीक है। तो क्या मिलेगा, फोर अपॉन थ्री पाई ये रूट टू अपॉन फोर ये ए और इस पूरे का क्या हो गया, क्यूब हो गया, ठीक है। अच्छा, ये तो एक स्फेयर जो इसमें एटम होगा उसका वॉल्यूम मिल गया है इतना, और क्योंकि ये एफ सी सी है तो एफ सी सी में नंबर ऑफ एटम होते कितने हैं, टोटल फोर होते हैं। तो इसमें जो हम लोगों का टोटल वॉल्यूम ऑफ स्फेयर कितना हो जाएगा, फोर मल्टीप्लाइड बाई जो एक एटम का जो वॉल्यूम था कितना था, four upon three root two A upon four का होल क्यूब, ठीक है। इसको हम लोग और सॉल्व करें तो ये कितना हो जाएगा, सिक्सटीन अपॉन थ्री, ठीक है, और ये कितना हो गया, root two A upon four का कितना हो गया, क्यूब, ठीक है। ये चीज़ हो गई। और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि क्यूब का वॉल्यूम हमें पता ही है, यानी कि इस पूरे क्यूब का जो वॉल्यूम है वो इतना है ए क्यूब, और इस पूरे क्यूब में एटम का जो वॉल्यूम है वो कितना है, इतना रहा, ठीक है। तो अब आराम से हम लोग इसका परसेंटेज निकाल सकते हैं। तो परसेंटेज ऑफ एटॉमिक वॉल्यूम, ठीक है, थोड़ा सा मैं इसको दूसरे कलर से दिखाता हूँ, ठीक है। तो परसेंटेज ऑफ एटॉमिक वॉल्यूम वो कितना हो जाएगा, आप ही मुझे लोग बता दो। ये जो हम लोगों का टोटल वॉल्यूम दिख रहा है, अ, कितना है, सिक्सटीन अपॉन थ्री, ये हो गया root two A upon four का whole cube divided by A cube और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। इसको जब पूरा सॉल्व करेंगे ना, ठीक है, तो क्योंकि ये एफ सी सी है और ये निकल कर आएगा कितना, सेवेंटी फोर परसेंट, ठीक। तो आप लोग देख लो एक बार बढ़िया से हम लोगों ने किया क्या। सबसे पहले तो इसमें क्यूब का वॉल्यूम निकाले ए क्यूब, ठीक है। यहाँ पे जो radius दिख रहा है और ये जो साइड दिख रही है इसमें रिलेशन निकाले तो एफ सी सी में ये निकल के आ गया, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने इसमें क्या किया कि जो नंबर ऑफ एटम्स हैं वो कितने हैं, चार हैं, ठीक है, और एक एटम का वॉल्यूम इतना दिख रहा है, तो इसमें टोटल एटॉमिक वॉल्यूम कितना हो गया, वो इतना हो गया sixteen upon three root two A upon four का होल क्यूब। तो ये वाला हम लोगों का एटम का वॉल्यूम हो गया और नीचे ये क्यूब का वॉल्यूम हो गया और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, तो परसेंटेज ऑफ एटॉमिक वॉल्यूम कितना आ गया, सेवेंटी फोर परसेंट आ गया, ठीक है। एक दो बार इस डेरिवेशन को थोड़ा सा रिवाइंड करके देखना, अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों ने यहाँ पर एक चीज़ सीख लिया कि जो आर होता है एफ सी सी में, ठीक है, या फिर एच सी पी या फिर सी सी पी में, जो radius ऑफ स्फीयर होगा वो कितना होगा, root two upon four A. एक चीज़ तो ये निकल के आ गया, और साथ में यहाँ पे जो परसेंटेज ऑफ वॉल्यूम आ गया है Packing efficiency, वो कितनी आ गई, 74। ठीक, ये रही बात हम लोगों की एफ सी सी की। अब आगे बढ़ते हैं, ये देखो बी सी सी। अब देखना आसान है, ठीक है, अब मैं डायरेक्ट बताना शुरू करता हूँ। देखो बी सी सी में होता क्या है कि एक एटम कहाँ पे होता है, इसके सेंटर में, ठीक है, ये वाला एटम। अच्छा, अब देखो मैं किस तरीके से बता रहा हूँ। ये देखो ये वाला जो पॉइंट है ए है, ठीक, ये वाली जो लाइन दिख रही है यानी ये डी हो गया, ये वाली जो लाइन दिख रही है ये क्या हो गया, एफ हो गया, ठीक है, और ये जो हम लोगों का पूरा दिख रहा है ये ए एफ हो गया, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग इसको पता करते हैं, ये एफ और डी, ठीक है, ये भी ए दिख रहा है और ये भी ए दिख रहा है, ठीक है, तो ये कितना हो गया, रूट टू ए हो गया। बात समझ में आ रही है कि नहीं? यानी जो एफ डी हो गया, एफ डी या फिर डी एफ कह लें, वो कितना हो गया, रूट टू ए, ठीक है, यानी ये कितना हो गया, रूट टू ए। और ये जो ए डी दिख रहा है, ए डी वो कितना है, ए ही है क्योंकि साइड ऑफ क्यूब है। अब हम लोग को ए एफ पता करना है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। तो वापस से पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, ए एफ का square A D square plus D F का स्क्वायर, ठीक है, तो ये कितना मिल जाएगा, ए डी कितना है, A square plus root two का होल स्क्वायर, और यहाँ से ए एफ इजकल टू कितना आ गया, रूट थ्री ए। अच्छा, वापस से हम लोग थोड़ा इसको देखें, यहाँ से यहाँ जो ए एफ दिख रहा है, ठीक है, ये वाला, तो देखो एक आर यहाँ हो गया, एक और ये टू आर हो गया डायमीटर, और ये आर, यानी कि ए एफ वास्तव में किसके बराबर है, फोर आर. तो यहाँ से आर की वैल्यू कितनी आ गई, root three upon four A, ठीक है, ये radius और क्यूब में रिलेशन आ गया, बस काम हो गया है। तो हम लोगों को यहाँ पे मिल गया कितना, R equal to root three A upon root three four multiplied by A, ठीक है। तो वापस से यहाँ पे हम लोगों का जो वॉल्यूम ऑफ क्यूब होगा वो कितना हो जाएगा, ए क्यूब। अब टोटल वॉल्यूम एक ही बार निकाल लेते हैं, टोटल वॉल्यूम ऑफ एटम, ठीक है, इसमें जितने भी एटम हैं, तो क्योंकि बी सी सी है तो नंबर ऑफ एटम टू होंगे, ठीक, और एक एटम का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, four upon three pi R cube. इस आर क्यूब को हम लोग इससे रिप्लेस करेंगे, ठीक है, आर क्यूब की जगह इसको रखेंगे तो कितना हो गया, ये एट अपॉन थ्री हो गया, ये पाई इस आर की जगह root three upon four A का ये हो गया होल क्यूब, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या है, एटम क्यूब का वॉल्यूम है, और ये किसका वॉल्यूम है, एटम का वॉल्यूम है। तो अब हम लोग इसमें यहाँ से आराम से परसेंटेज ऑफ Packing efficiency निकाल सकते हैं। तो कितना हो गया, एट अपॉन थ्री पाई, ये कितना हो गया रूट थ्री अपॉन फोर का ए का क्यूब और डिवाइडेड बाई ए क्यूब और ए क्यूब और मल्टीप्लाइड बाई क्या करेंगे हंड्रेड। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कितना निकल के आ जाएगा सिक्सटी एट परसेंट। तो यहाँ पे हम लोगों को दो चीज़ समझ में आया कि जब बात बी सी सी की करी जाए तो जो आर होता है वो कितना होता है root three upon four A, ठीक। और साथ में इसमें जो परसेंटेज ऑफ Packing efficiency होती है वो कितनी होती है सिक्सटी एट। अच्छा, एक और चीज़ आप लोग मुझे बताना, जब इसमें एटम का जो परसेंटेज है वो सिक्सटी एट है तो इसमें जो होगा परसेंटेज ऑफ वॉइड वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा हंड्रेड माइनस सिक्सटी एट, तो कितना निकल के आ जाएगा ये थर्टी टू परसेंट। बात आ रही समझ में? यानी कि इसमें सिक्सटी एट, ये जो पूरा क्यूब दिख रहा है ना, इस पूरे क्यूब में सिक्सटी एट परसेंट एटम का वॉल्यूम है और इसमें थर्टी टू परसेंट खाली जगह है, ठीक है। आसानी है, आसान है, इसमें कुछ दिमाग बहुत विशेष तो लगाना है नहीं। और इसमें आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो ये आ गया हम लोगों का सिंपल क्यूबिक unit cell, ठीक है। तो बस इसमें क्या करना है भैया, यहाँ पॉइंट दिख रहा होगा और यहाँ पॉइंट दिख रहा होगा, ये हम लोगों का किसकी साइड हो गई, साइड ऑफ क्यूब। और ये वाली, तो ये वाली जो साइड दिख रही है, एक तरीके से कहें तो ये किसके बराबर है, टू आर, यानी ये भी आर है और ये भी आर है, ठीक। और साथ में ये क्यूब ऑफ साइड है, ठीक, यहाँ से यहाँ तक। एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ, देखो यहाँ से यहाँ तक ये जो दिख रहा है ये कितना आर है, और यहाँ से यहाँ जो दिख रहा है ये भी आर है, यानी कि यहाँ से यहाँ ये ए और एच जो दिख रहा है यही तो साइड ऑफ क्यूब ए है, और ये वास्तव में किसके बराबर है, टू आर के बराबर है। तो यहाँ से आर की वैल्यू कितनी आ गई, ए अपॉन टू आ गई, ठीक है। अब देखो कितना आसान है कि आर की वैल्यू आ गई ए अपॉन टू, ठीक है, और वॉल्यूम ऑफ क्यूब, ये जो वॉल्यूम ऑफ क्यूब दिख रहा है इसका कितना वॉल्यूम होगा, ए क्यूब होगा, और टोटल वॉल्यूम ऑफ एटम्स, ठीक है, वो कितने हो जाएंगे, क्योंकि ये सिंपल क्यूबिक unit cell है तो इसमें एक ही एटम होता है, ठीक, और ये four upon three pi R cube होगा। अब इस आर के जगह पे इसको रिप्लेस करेंगे, ठीक, तो यहाँ पे कितना हो गया फोर अपॉन थ्री पाई, और ये कितना हो गया ए अपॉन टू का होल क्यूब, ठीक है। अब वापस से ये हम लोगों का क्या है, क्यूब का वॉल्यूम, और ये क्या हम लोगों का एटम का वॉल्यूम। तो अब आराम से परसेंटेज निकाल सकते हैं। तो परसेंटेज निकालने के लिए क्या करेंगे, बस ये हम लोग का हो गया four upon three pi A upon two का होल क्यूब, ये एटॉमिक वॉल्यूम हो गया, और डिवाइडेड बाई ए क्यूब और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, फिफ्टी टू परसेंट। तो अब मुझे बताओ लोग कि जब इस पूरे में 52% क्या है, एटम है, तो परसेंटेज ऑफ वॉइड, खाली जगह कितनी हो जाएगी, आराम से ये कोई भी बता देगा, 100 माइनस फिफ्टी टू यानी कि 100 माइनस फिफ्टी टू यानी कि कितना आ गया, 48%, ठीक है। तो सिंपल क्यूबिक unit cell का जो Packing efficiency है उसको भी हम लोगों ने देख लिया। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें निकल कर आई कि यहाँ पे जो आर होगा वो पहली बात कितना ए बाई टू हो गया, और इसमें जो Packing efficiency है वो कितनी हो गई, 52% हो गई, और यहाँ पे जो खाली जगह वो कितना हो गया, 48% हो गया, ठीक है। देखो ये जो डेरिवेशन मैं कराया हूँ, ठीक है, जानते रहो, ठीक है, ये ऐसा नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में पूछा ही जाएगा। एग्जामिनर को पता है कि इस तरीके की चीज़ें मैं पूछूँगा तो बच्चा क्या है कि पक्का इसको लगा देगा, ठीक है। तो इस तरीके की डेरिवेशन तो आमतौर पर एग्जाम में नहीं पूछी जाती हैं। अभी जो मैं हम लोग डिराइव करके लाए हैं ना, 52% लाए हैं, ठीक है, और 68% लाए हैं, और 74% Packing efficiency जो लाए हो, ये डेरिवेशन नहीं पूछा जाता है। लेकिन यहाँ से कुछ छोटे-मोटे न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, छोटे-मोटे हल्के-फुल्के सवाल पूछे जाते हैं। बेसिकली हम लोगों को ये Packing efficiency का परसेंटेज याद रखना है, ठीक। तो एक बार मैं थोड़ा सा इस तरीके से टेबल जैसा कुछ बना दूँ तो आप लोग मुझे बताइए कि जो सिंपल क्यूबिक unit cell हो गया, ठीक, और जो हम लोगों का बी सी सी हो गया बॉडी सेंटर्ड, और जो एफ सी सी हो गया यानी फेस सेंटर्ड, ठीक है। तो Packing efficiency, Packing efficiency कितनी है भैया इसमें, 52% है, ठीक है। बी सी सी में 68% है, ठीक, और इसमें कितनी थी, 74% थी, ठीक है। यहाँ पे जो, अ, रिलेशन था वो आर इक्वल टू कितना था, A by two, B C C में आर इक्वल टू कितना था, root three A by four, यहाँ पे जो आर इक्वल टू कितना था वो root, uh, root two upon four A, ठीक है। तो ये वाला थोड़ा सा टेबल हम लोग क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ठीक है, इसमें और आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं इसमें क्या है। अब देखो हम लोगों को देखना है कि जो कोई भी unit cell होता है, ठीक है, ये unit cell है, इस unit cell की डेंसिटी क्या होगी। डेंसिटी, डेंसिटी मतलब समझते हो डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, सभी लोगों को पता होगा, छोटे बच्चों की क्लास में पढ़ाया जाता है। डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है, <coughs> सॉरी। तो मास अपॉन वॉल्यूम, इस यदि इसके साइड को हम लोग क्या बोलें कि ए है, ए है, ए है और ये क्यूब है, तो वॉल्यूम तो समझ में आता है कि मास अपॉन वॉल्यूम कितना हो जाएगा, ए क्यूब हो जाएगा। अच्छा, ये मास माने क्या, मास माने इसमें कि जो भी एटम्स हैं, जितने भी एटम्स हैं उसका कितना मास हुआ। तो यदि मैं इसको इस तरीके से दिखा दूँ, Z M upon A cube, Z ये एम क्या है, एम क्या है कि इसमें जो एक एटम होगा उसका मास, जेड, जेड क्या है, इसमें number of atom, number of atom कितने हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ एटम को एक एटम के मास से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल एटॉमिक मास पता चल जाएगा। आ रही बात समझ में?
अब देखो ये जो चीज़ दिखाई जाती है पीरियोडिक टेबल में, जैसे हम लोग देखें कि सोडियम का जो एटॉमिक मास 23 होता है, तो ये एक एटम का मास नहीं होता है, ये मास होता है 23 इक्वल टू six point zero two three into ten के पावर 23। यानी ये जो एटॉमिक मास पीरियोडिक टेबल में लिया रहता है ना, चाहे 23 हो गया, चाहे कार्बन के लिए हम लोगों का 12 हो गया, ये किसी एक एटम का मास होता ही नहीं है, वो इतने एटम का मास होता है, यानी 1 मोल एटम का मास होता है, ठीक है। तो एक एटम का मास कितना हो जाएगा, एक एटम का मास हो जाएगा हम लोगों का 23 divided by six point zero two three into ten power twenty three, ठीक है। यानी हम लोग समझ रहे हैं कि जो भी हम लोगों का एटॉमिक मास होगा, ठीक है, उसको अवागेड्रो नंबर से तो डिवाइड करना ही पड़ेगा, ठीक। तो हम लोगों का जो डेंसिटी का फॉर्मूला हो गया उसको अपडेट करें तो सीधा सा क्या है कि डेंसिटी ऑफ unit cell का जो फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा Z, ये बन गया M और ये बन गया ए क्यूब और ये बन गया अवागेड्रो नंबर। ये वाला फॉर्मूला सभी लोग याद रखेंगे, इस पे न्यूमेरिकल्स ज़रूर पूछे जाते हैं, ठीक है। एक बार थोड़ा चेक कर लेते हैं कि सब है क्या। ये Z क्या है, नंबर ऑफ एटम, ठीक है, in unit cell, in unit cell. ये M क्या है, M है एटॉमिक मास ऑफ एलिमेंट, जिस भी एलिमेंट का ये solid, अ, unit cell होगा उसका एटॉमिक मास। ए क्यूब क्या है समझ ही रहे हो, अवागेड्रो, अ, ये क्या, ए क्यूब क्या आ गया हम लोगों का, volume of, uh, volume of unit cell हो गया, और ये एन ए समझ ही रहे हो अवागेड्रो नंबर, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को ध्यान रखना, ठीक है, यहाँ से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। इसमें थोड़ा और आगे हम लोग बढ़ते हैं। अरे देखना अभी बहुत मज़ा आएगा भाई, ये बहुत आसान है, इसमें कुछ बहुत विशेष वैसा ये रॉकेट साइंस नहीं है, छोटी से छोटी से पढ़ाई है छोटे बच्चों के, ठीक है। ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ाई कोई तूफान नहीं होता, ये क्वांटम मैकेनिक्स, स्पेक्ट्रोस्कोपी या न्यूरोलॉजी कुछ ऐसा अजीब सा केस नहीं है, ठीक है, बहुत सस्ती पढ़ाई है। अब हम लोग देखने वाले हैं imperfection in solid, ठीक है। तो इसमें दो तरीके, इम्परफेक्शन ऑफ solid माने क्या है, जैसा नाम से ही समझ में आ रहा है कि ज-, जो ये solid है, solid में इम्परफेक्शन होगा, यानी कि बढ़िया solid नहीं है, कोई कहीं ना कहीं कोई गलती पाई जा रही है, ठीक है। तो दो तरीके के डिफेक्ट होते हैं, पॉइंट डिफेक्ट और लाइन डिफेक्ट। मैं थोड़ा इसको इस तरह से समझाता हूँ, ये A B A B A B A B, यानी कोई हम लोगों का solid दो सब्सटेंस से मिलके बना है, ठीक है, दो एलिमेंट या दो सब्सटेंस बोल दें या दो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल बोल दें, इनसे मिलके बना है, और वो क्या है हम लोगों का ठीक है, इस तरीके से इसके कुछ लैटिस साइट होंगे जहाँ जहाँ पे ये एटम पाया जाएगा, ठीक, बात समझना। लेकिन हो क्या कि किसी वजह से, ठीक है, बनते समय इसमें कहीं कोई डिफेक्ट पाया जाए, इसकी साइट ऐसे थी कि ए के बाद बी है, ए के बाद बी है, बी के बाद ए है, इस तरीके से पाया जाना था इसको, लेकिन किसी वजह से मान लो कि ये पूरी लाइन ही यहाँ से गायब हो, ठीक है, तो ये कौन सा डिफेक्ट हो गया, ये हो गया लाइन डिफेक्ट। पॉइंट डिफेक्ट क्या है कि इसमें से कहीं कहीं कुछ चीज़ें, मान लो कि ये गायब हो, ठीक है, या फिर ये गायब हो, या फिर यहाँ से कुछ चीज़ें गायब हों, यहाँ से कुछ चीज़ें गायब हों, यानी कि अपनी अपनी पॉइंट की जगहों से कुछ चीज़ें यदि डिसअपियर हों या इम्परफेक्शन पाया जाता हो तो पॉइंट डिफेक्ट हो गया। यदि पूरी की पूरी ये वाली लाइन गायब हो, चाहे कोई भी लाइन इस तरीके से भी ये वाली लाइन भी गायब हो, तो ये हम लोगों का कौन सा डिफेक्ट हो गया, लाइन डिफेक्ट हो गया, ठीक है। तो लाइन डिफेक्ट अपने को क्या है कि पढ़ना है नहीं, अपने को सिर्फ क्या पढ़ना है यहाँ पे, पॉइंट डिफेक्ट, ठीक है। तो पॉइंट डिफेक्ट के बारे में थोड़ा और आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखो बहुत आसान है, बहुत ही आसान, ये इतना आसान है कि मैं एक बार में बोलूँगा और एक ही बार में समझ जाओगे। टाइप्स ऑफ पॉइंट डिफेक्ट, तो इसमें सबसे पहला क्या है, स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट। स्टोकियोमेट्रिक का मतलब होता है कि डिफेक्ट के बाद भी उसका जो मोलिकुलर फार्मूला होगा ना वो सेम होगा। जैसे हम लोग एन ए सी एल की बात करें, ठीक है, वन वन का रेशियो है, देख रहे हो कि नहीं, सोडियम और क्लोरीन का रेशियो कैसा है, वन वन का, ठीक है। तो इसको हम लोग स्टोकियोमेट्रिक कंपाउंड बोलेंगे, यानी रेशियो कैसा है, बराबर है, ठीक। तो स्टोकियोमेट्रिक डिफेक्ट माने क्या है कि रेशियो जो होगा उसमें उसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का वो रेशियो कैसा होगा, डिफेक्ट के बाद भी बराबर ही होगा, ठीक है। तो सबसे पहला आता है इसमें वैकेंसी डिफेक्ट और दूसरा क्या है, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट। देखो यहाँ पे वैकेंसी, ये एनायन दिख रहा है, ये कटायन दिख रहा है, ये एनायन दिख रहा है, वापस यहाँ कटायन क्या है, गायब, ठीक है। उसी तरीके से इसमें हम लोग यहाँ पे देखें तो ये एनायन, कटायन, एनायन, कटायन, यहाँ पे देखो क्या है, एनायन गायब। तो बात समझो, यहाँ से इस पूरे solid से कुछ चीज़ें क्या हैं, हैं ही नहीं, प्रेजेंट ही नहीं है, वो डिसअपियर हैं, यानी वैकेंसी है, खाली जगह है। तो ये कौन सा डिफेक्ट हो गया, वैकेंसी डिफेक्ट। तो इस वैकेंसी डिफेक्ट में सबसे बेस्ट टाइप, इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, Schottky defect, ठीक है। तो Schottky defect में हम लोग देखें कि क्या होता है, बराबर बराबर नंबर के, ठीक है, यानी कि यहाँ पे जो हम लोगों का कटायन था, एक कटायन गायब है और यहाँ पे एक एनायन गायब है, यानी बराबर बराबर नंबर के कटायन और एनायन गायब हैं, ठीक है। तो इसलिए ये पूरा जो solid पाया जाएगा ये इलेक्ट्रिकली कैसा होगा, न्यूट्रल होगा, इस पर कोई चार्ज नहीं होगा। तो अब मुझे बताओ कि ये जो इतना बड़ा solid दिख रहा है, ठीक है, इसका वॉल्यूम कैसा है, फिक्स है, लेकिन इसमें से कुछ चीज़ें हैं ही नहीं, तो नहीं होने की वजह से इसका मास कैसा हो गया, कम हो गया। अभी हम लोगों ने देखा था डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास अपॉन, मास अपॉन क्या होता है, वॉल्यूम। तो भैया वॉल्यूम इसका कैसा है, पूरा का पूरा सेम, ठीक, लेकिन मास कैसा है, कुछ मास कम हो गया ना, तो मास क्या हो गया, कम हो गया, तो डेंसिटी भी कैसी हो गई, कम हो गई। तो हम लोग क्या चीज़ समझेंगे कि जो Schottky defect होता है, ठीक है, अब इस लाइन को याद रखना, Schottky defect में डेंसिटी क्या होती है, डेंसिटी कम हो जाती है, ठीक है, डेंसिटी बिकम्स शॉर्ट, डेंसिटी कैसी हो जाती है, कम। क्यों? क्योंकि इसका जो वॉल्यूम है वो सेम रहा, लेकिन मास इसमें कुछ है ही नहीं, पाया ही नहीं जा रहा है, मास थोड़ा कम हो गया, ठीक। अब इंटरस्टिशियल डिफेक्ट समझे, देखो ये जहाँ जहाँ पे पार्टिकल है ना वो सब लैटिस पॉइंट है या लैटिस साइट है। जहाँ जहाँ पार्टिकल नहीं, जैसे ये सब जो खाली जगह है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल साइट बोलते हैं, ठीक। तो अब देखो होगा क्या कि ये जो कैटायन दिख रहा है, देखो साइज़ में कैसा है, छोटा है, एनायन कैसा है, साइज़ में बड़ा है, ठीक है। तो क्योंकि कैटायन साइज़ में छोटा है तो ये अपनी जगह से या अपनी जगह से छोड़ के इंटरस्टिशियल साइट में आ गया, यानी यहाँ पे आ गया, ठीक है। देखो यहाँ पे कैटायन को होना चाहिए था जहाँ पर, बात समझो, जहाँ पे कैटायन को होना चाहिए था, लेकिन ये इतना छोटा है कि ये आराम से ये इंटरस्टिशियल साइट में यहाँ पर आ चुका है। तो इस डिफेक्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट बोल, बोलते हैं, कहते हैं। तो इसमें क्या होगा, हम लोग देखें वॉल्यूम जितना था उतना का उतना ही है, और जो मास जो था उतना का उतना ही इसी के अंदर मौजूद है, तो डेंसिटी पर यहाँ पर कोई इफेक्ट नहीं हुआ। ऐसा नहीं कि डेंसिटी कम हो गई, वॉल्यूम भी जितना था उतना ही है, मास भी जितना था उतना ही है। हाँ वो अलग बात है कि जो मास को जहाँ पर होना चाहिए था वो अपने पॉइंट से ना होकर इंटरस्टिशियल साइट में आ गया है, है ना। जो मास था, जो कैटायन था, जो पार्टिकल था, वो अपने लैटिस पॉइंट को छोड़कर कहाँ पे आ गया, इंटरस्टिशियल साइट में आ गया। तो ये हम लोगों ने देख लिया किसको, स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट को। अब देखो थोड़ा इसके आगे और बढ़ते हैं, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको छोड़ना नहीं, बढ़िया से ध्यान रखना है। इम्प्योरिटी डिफेक्ट नाम से ही समझ में आ रहा है, जैसे एन ए सी एल की, एन ए सी एल की ये क्या है, लैटिस दिखाई जा रही है, ठीक है, यहाँ पे एन ए प्लस है, सी एल माइनस है, एन ए प्लस है, सी एल माइनस है, ठीक है, यानी इस तरीके से था। लेकिन इसमें क्या किया गया, स्ट्रोनियम प्लस टू को ऐड कर दिया गया, ठीक है। तो एक स्ट्रोनियम प्लस टू जहाँ पे एन ए प्लस था वहीं पे आ गया। अब बात समझो, यहाँ पे था एन ए प्लस, लेकिन आ कौन गया, स्ट्रोनियम प्लस टू, तो यानी इस पूरे पर एक पॉजिटिव चार्ज आ गया, है कि नहीं। यहाँ पे एक प्लस होना चाहिए था पहले, लेकिन आ कितना गया, प्लस टू, तो यानी इस पूरे solid पर चार्ज कितना आ जाएगा, प्लस वन का आ जाएगा, ठीक है। लेकिन क्योंकि ये solid है तो इसको न्यूट्रल होना है, तो न्यूट्रल होने के लिए क्या करेगा कि जो यहाँ पर कहीं और जगहों पर जो solid पाया जा रहा था वो उसकी वैकेंसी हो जाएगी, यानी ये चला जाएगा बाहर। आ रही बात समझ में? तो इसीलिए हम लोग देख रहे हैं कि जब एक स्ट्रोनियम प्लस टू यहाँ पर आया है तो एक सोडियम प्लस की जगह खाली हो गई है, क्लोरीन माइनस, तो यहाँ किसको होना चाहिए था, सोडियम प्लस को, और ये सोडियम प्लस की जगह खाली है। तो हम लोग क्या समझ रहे हैं कि यहाँ पे जितना स्ट्रोनियम प्लस आएंगे तो उतनी वैकेंसी क्रिएट होगी, यानी कि दस स्ट्रोनियम प्लस टू आएंगे तो दस सोडियम प्लस की वैकेंसी हो जाएगी।
ये क्या है, इम्प्योरिटी डिफेक्ट, ठीक। और इसमें आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट, जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, यहाँ पे क्या होगा, फॉर्मूले का जो रेशियो है वो बदल जाएगा, ठीक है। जैसे हम लोग कह दें कि ये N A C L one one का रेशियो है, ठीक है, या फिर मैं इस तरह से कह दूँ एफ ई ओ का वन वन का रेशियो है, ठीक है, या फिर मैं इस तरह से बोल दूँ जेड एन ओ का वन वन का रेशियो है, यानी ये भी वन, ये भी वन, ये वन वन का रेशियो है। लेकिन कुछ इस तरीके से बन जाए कि जो जिंक है वो हम लोगों का थोड़ा ज़्यादा हो जाए, ठीक है, ये वन हो जाए और ये ऑक्सीजन पॉइंट नाइन एट हो जाए, ठीक है। तो देखो कि रेशियो कैसा हो गया, कम हो गया ना, बोलो रेशियो कैसा हो गया, बिगड़ गया या फिर कम हो गया। और इसमें मेटल कैसा हो गया, ज़्यादा हो गया, है ना, ठीक है। तो ये मेटल ज़्यादा हो गया, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, मेटल एक्सेस डिफेक्ट। देखो ये वन वन का रेशियो होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन ये वन है, ये पॉइंट नाइन एट है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मेटल एक्सेस डिफेक्ट। क्यों? क्योंकि इसमें मेटल कैसा हो गया, ज़्यादा हो गया। और ये नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट बोलेंगे क्यों, क्योंकि इनका रेशियो क्या है, बिगड़ गया, रेशियो बिगड़ गया, ठीक है। तो इसमें मेटल एक्सेस डिफेक्ट में दो तरीके का होता है, metal excess due to anionic vacancy, ठीक है, दूसरा क्या है, metal excess defect due to extra cation. तो पहला वाला चीज़ हम लोग देखें यहाँ पे, सपोज करो ये हम लोगों का एन ए प्लस है, ठीक है, एक सेकेंड, ये हम लोगों का एन ए सी एल की क्रिस्टल लैटिस बनाएं, N A plus C L minus, N A plus C L minus, ठीक है, ऐसे ही होगा, है कि ना, ऐसे ही होगा, ठीक है। लेकिन अब करो क्या, ठीक है, अब करो क्या कि इस पूरे क्रिस्टल लैटिस को, एन ए सी एल को हम लोगों ने क्या किया कि सोडियम के प्रेजेंस में हीट कर दिया, ठीक है। तो अब ये क्लोरीन क्या किया कि इस सोडियम के साथ कंबाइन हुआ और एन ए सी एल बना के चला गया। तो यहाँ पे हम लोग देखें कि एनायन की क्या होगी वैकेंसी, क्योंकि क्लोरीन माइनस क्या है, चला गया, तो यही लिखा है ना एनायन की वैकेंसी, ठीक है। तो क्लोरीन माइनस क्या हो गया, यहाँ से क्लोरीन माइनस चला गया, ठीक है। अब क्लोरीन माइनस चला जाएगा तो बताओ इस पूरे पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, माइनस चला गया तो चार्ज कौन सा आ जाएगा, पॉजिटिव। लेकिन इसको न्यूट्रल होना है, न्यूट्रल होने के लिए जहाँ से क्लोरीन माइनस गया था वहीं पे कौन आके कवर करेगा, घेरेगा, इलेक्ट्रॉन। और इस इलेक्ट्रॉन को घेरने की जो साइट बन चुकी है, अब इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एफ सेंटर। अब देखो मैं इस फिगर में दिखाता हूँ, जैसे देख लो ये क्लोरीन माइनस था, ये एन ए प्लस था, ठीक है, इसी तरह से था। तो अब इस पूरे को जैसे ही हम लोगों ने क्या किया, सोडियम के वेपर में हीट किया, तो यहाँ वाला जो क्लोरीन माइनस था वो तो चला गया, तो ये खाली जगह हो गई। तो खाली जगह होने की वजह से इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। तो इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए उस खाली जगह पे कौन दिख रहा है, इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन।
और यही जो इलेक्ट्रॉन दिख रहा है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एफ सेंटर, ठीक है, एफ सेंटर। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि metal excess defect due to anionic vacancy समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब इसमें दूसरा पॉइंट देखते हैं, ये वाला। देखो होता क्या है कि जैसे हम लोगों का जिंक ऑक्साइड का क्रिस्टल लैटिस बनाए तो कैसा बनेगा, Z N plus two oxygen minus two Z N plus two, ठीक है, oxygen minus two Z N plus two, ऐसा ही होगा, है कि नहीं? अरे भैया प्लस टू माइनस टू है ना यहाँ पे, बताओ, ठीक है। लेकिन अब हो क्या कि इसको हीट करो, ठीक है, हीट करने के बाद यहाँ की जो ऑक्सीजन माइनस दिख रहा है, ठीक है, ये क्या हो जाए, निकल जाए, बात समझो, ठीक है, ऑक्सीजन माइनस यहाँ से क्या करे, निकल जाए। तो यानी कि इनका जो रेशियो था वन वन का, वो कैसा हो गया, गड़बड़ हो गया, बताओ, गड़बड़ हो जाएगा, है कि नहीं, ठीक है, रेशियो कैसा हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। तो रिएक्शन में कुछ इस तरीके से लिख के दिखाऊं कि ये जो जिंक ऑक्साइड था, ठीक है, इसको जब हम लोगों ने हीट किया तो ये जेड एन प्लस टू बन गया और यहाँ से कुछ ऑक्सीजन की गैस चले गए, ठीक है। तो अब यहाँ से क्योंकि माइनस चार्ज चला गया तो इस पूरे पे चार्ज कौन सा आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए क्या चाहिए भैया, इलेक्ट्रॉन चाहिए ना, बताओ, बात आ रही है समझ में। तो ये भी डिफेक्ट हम लोगों का क्या हो गया, metal excess defect due to anionic vacancy. यानी दोनों एग्जाम्पल जो मैंने बताया है वो किसका बताया, metal excess defect due to anionic vacancy, ठीक है। तो अब देखो होता क्या है कि ये जो जिंक ऑक्साइड था ना, ठीक है, ये वाइट कह लें या कलरलेस था, क्योंकि अब इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन पाए जा रहे हैं हीट करने के बाद, यहाँ से कुछ ऑक्सीजन चला गया तो यहाँ पे क्या पाया जा रहा है, इलेक्ट्रॉन। तो इसलिए ये कैसा हो जाता है, कलरफुल हो जाता है, कलरफुल। और किस कलर का हो जाता है, येलो कलर का, ठीक है। एक बार मैं फिर से बता दूं, यहाँ पे समझो, जो जिंक ऑक्साइड है ये कैसा है, कलरलेस था, इसको जब हम लोगों ने हीट किया तो जेड एन प्लस टू और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स चले गए और दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये कैसा था, कलरलेस था। लेकिन अब ये जो चीज़ दिख रही है ये कैसी है, येलो कलर की दिख रही है। इसको थोड़ा समझते हैं ऐसा क्यों। देखो जैसे ये हम लोगों का solid है ना, ठीक है, ये solid, ये पूरा, यहाँ से कोई भी वाइट लाइट आए, ठीक है, वाइट लाइट आए तो उसकी कुछ ना कुछ इस वाइट लाइट की फ्रीक्वेंसी को ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। तो यहाँ से वाइट लाइट अब नहीं निकलेगी, ठीक है, जिस कलर की लाइट निकलेगी, मान लो येलो कलर की लाइट या जो भी कलर की, तो उसी कलर का अब ये हमें अपीयर होगा या उसी कलर का ये हमें दिखेगा। बात आ रही समझ में? तो हम लोग कुल मिला जुला के क्या समझ रहे हैं यहाँ पे कि जिस भी सब्सटेंस में एफ सेंटर पाया जाएगा, ठीक है, वो सब्सटेंस कैसा होगा, कलरफुल होगा, ठीक है। कलरफुल क्यों होगा, क्योंकि वो क्या करेगा, वाइट लाइट की कुछ लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, फिर जो लाइट रिफ्लेक्ट करेगा उसी कलर का वो सब्सटेंस हमें मालूम चलेगा, ठीक।
थोड़ा और इसमें आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। नॉन, अब इसमें क्या है हम लोगों का नॉन स्टोइकोमेट्री डिफेक्ट में मेटल डिफिशिएंसी डिफेक्ट। देखो जैसे रेशियो कैसा है, ये आयरन और ऑक्साइड, आयरन ऑक्सीजन मिलेंगे तो क्या एफ ई प्लस टू और ऑक्सीजन माइनस टू, ये कैसा बनेगा, एफ ई ओ, यानी वन वन का रेशियो है, बताओ, ठीक है। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट थोड़ा बहुत, अ, यहाँ पर डिफिशिएंसी इस मेटल डिफिशिएंसी डिफेक्ट में भी पाई जाती है। और यहाँ पे देखो रेशियो कैसा दिख रहा है, ये पॉइंट नाइन थ्री है, इसको होना चाहिए था वन, ठीक है, लेकिन और इसको भी वन होना चाहिए था, तो ये तो वन है, ऑक्सीजन वन तो है, लेकिन ये वन से कैसा हो गया, पॉइंट नाइन थ्री हो गया, कम हो गया, ठीक है। तो मेटल डिफिशिएंसी डिफेक्ट है, तो इस तरीके के भी डिफेक्ट क्या हैं, पाए जाते हैं, ठीक। और इसमें आगे देखें क्या है, तो आगे अब क्या है भैया, कुछ नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी कुछ बातें आपको समझ में आई होंगी। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए थैंक यू. और एक काम करो, इस वीडियो को एक दो बार और देखो, ठीक है, और एक दो बार किताब में भी थोड़ा देखो, तब बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और डरना नहीं है, बहुत ही आसान पढ़ाई है। अभी देखना मैं बहुत ढेर सारी मज़ेदार चीज़ें बता लाऊंगा। अभी जो कुछ भी मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, ये बस सिलेबस है, ठीक है, सिलेबस से काम नहीं चलेगा, ठीक है। सिलेबस जो होता है वो मान के चलो फिफ्टी परसेंट है, प्लस फिफ्टी परसेंट क्या होता है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस, ठीक है। तो अभी हम लोग पचास परसेंट की ही तैयारी कर रहे हैं। पचास परसेंट की तैयारी कब होगी, जब क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। तो डरो नहीं, मेरे साथ रिदम में बने रहो। एक बार ये सीरीज़ कंप्लीट हो गई ना, फिर क्वेश्चन मैं कराऊंगा तो देखना कितना मज़ा आएगा, ठीक। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए थैंक यू, और हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। मिलते हैं अगले वीडियो में।